सो गैस अगर आप लोग वीवो के फ़ोन यूज़ कर रहे हैं और अगर आप लोग अपने वीवो के डिवाइस में रिमोट कंट्रोल ऐप को यूज़ करना चाहते हैं तो कैसे आप लोग इसे यूज़ करेंगे? डिफ़ॉल्ट और कस्टम दोनों तरीके हम आपको इस वीडियो में बताएँगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर कोई भी इंक्वायरी हो तो आप लोग हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं। व्हाट्सअप नंबर हमारा आप लोग को वीडियो की डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा। सो, देखिए यहाँ पे अगर हम बात करते हैं पहले डिफ़ॉल्ट तरीके के बारे में तो अभी जो हम वीवो का फ़ोन यूज़ कर रहे हैं यहाँ पे हमें डिफ़ॉल्ट में रिमोट कंट्रोल का कोई भी यहाँ पे ऑप्शन देखने को नहीं मिलता, ठीक है। तो अगर आप लोग के फ़ोन में होगा डिफ़ॉल्ट में तो हो सकता है कुछ एप्लीकेशन आप लोग को शो करेगा, एप्लीकेशन शो करेगा सामने में ही, तो आप लोग उस एप्लीकेशन के माध्यम से जो है रिमोट कंट्रोल ऐप को यूज़ कर सकते हैं। ये हो गया आप लोग का डिफ़ॉल्ट तरीका। अगर डिफ़ॉल्ट में आप लोग को रिमोट कंट्रोल ऐप नहीं मिलता है तो आप लोग सिंपल प्ले स्टोर पे सर्च कर सकते हैं रिमोट कंट्रोल ऐप, ठीक है। रिमोट यहाँ पे आप लोग सर्च कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप लोगों को हर एक तरीके के रिमोट देखने को मिलेंगे, टीवी के, एसी के, जो भी हो। तो उनके हिसाब से आप लोग अपने फ़ोन में सेटअप, मतलब उन एप्लीकेशंस को इंस्टॉल करके अपने वीवो के फ़ोन में रिमोट कंट्रोल ऐप को यूज़ कर सकते हैं। इसमें अगर कोई भी डाउट रहेगा तो आप लोग हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं। आई होप आप लोग को वीडियो अच्छी लगी होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.